दस के बंडल। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में लिली, बिली और उनकी गौरी मैम की प्यारी बातों से दस दस के बंडल बनाना और दो अंकों की संख्या लिखना सीखेंगे।
लिली, तुम स्कूल के हस्तकला समारोह में क्या बनाने वाली हो? मैं तो स्ट्रॉ से एक वॉल पीस यानी दीवार पर लगाने वाली वस्तु बनाने वाली हूँ। अरे, मैंने भी वही सोचा है। तो चलो, हम स्ट्रॉ लेने चलते हैं। अरे बिली, यह तो बहुत सारी स्ट्रॉ है। हम इन्हें कैसे बांटेंगे?
अरे लिली बिली, इन स्ट्रो से तुम लोग क्या बनाने वाले हो?
हम इनसे वॉल पीस बनाएँगे। वॉल पीस बनाने के लिए मुझे 28 स्ट्रॉ की ज़रूरत है और मुझे 45 स्ट्रॉ की ज़रूरत है। लेकिन हम इन स्ट्रॉ को कैसे गिनेंगे?
बच्चों, चलो समझाती हूँ। इन स्ट्रो को हम 10-10 के बंडल बनाकर गिन सकते हैं।
दस के बंडल?
हाँ लिली, दस के बंडल। बिली, देखो, यहाँ रखी स्ट्रो में से तुम दस स्ट्रो गिनकर एक तरफ़ रखो।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और दस।
शाबाश बिली, अब हम इन गिनी हुई दस स्ट्रो को इस रबर से एक साथ बांधेंगे। लो, अब ये बन गया दस का एक बंडल। बिली, अब इस बंडल में कितनी स्ट्रॉ है?
इस बंडल में दस स्ट्रॉ है।
बिली, चलो अब ऐसे ही दस स्ट्रो का दूसरा बंडल बनाओ।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और दस।
बिली, अब इन दोनों बंडल में कुल मिलाकर कितनी स्ट्रो है?
इन दोनों बंडल में कुल मिलाकर दस और दस बीस स्ट्रॉ है।
बिली, देखो, मैं इन दोनों बंडल के पास ये आठ स्ट्रो रखती हूँ। अब बताओ कि यहाँ कुल मिलाकर कितनी स्ट्रो है?
दस स्ट्रो में दस स्ट्रो जोड़ने से बीस स्ट्रो और बीस में आठ स्ट्रो जोड़ेंगे तो यहाँ कुल मिलाकर अट्ठाईस स्ट्रो है। अरे वाह, मुझे इतनी ही स्ट्रो चाहिए। गौरी मैम, मुझे तो 45 स्ट्रो की ज़रूरत है। 45 स्ट्रो को कैसे गिनेंगे?
देखो लिली, यहाँ दस के दो बंडल और आठ स्ट्रो है। अब ये बताओ कि दस का तीसरा बंडल बनाने के लिए हमें आठ स्ट्रो में कितनी स्ट्रो जोड़नी होगी?
आठ और एक नौ नौ और एक दस। आठ स्ट्रो में और दो स्ट्रो जोड़ेंगे तो दस स्ट्रो होंगी। इससे हम ऐसे दस का तीसरा बंडल बना सकते हैं।
शाबाश लिली। हाँ तो लिली, तुम्हें 45 स्ट्रो चाहिए। यहाँ 30 स्ट्रो है। तो अब हम उनमें और कितनी स्ट्रो जोड़ेंगे?
हम दस स्ट्रो का एक और बंडल और पाँच स्ट्रो रखेंगे।
बहुत अच्छे लिली। अब ये बताओ कि यहाँ कुल मिलाकर कितनी स्ट्रो है?
दस में दस जोड़ेंगे तो बीस बीस में दस जोड़ेंगे तो तीस तीस में दस जोड़ेंगे तो चालीस चालीस में पाँच जोड़ेंगे तो पैतालीस। तो यहाँ कुल मिलाकर पैतालीस स्ट्रो है। अरे वाह, मुझे इतनी ही स्ट्रो चाहिए।
<laughs> क्यों लिली बिली? अब तो तुम्हें दस के बंडल बनाने आ गए, है ना?
हाँ मैम।
अच्छा बच्चों, अब कल स्कूल में मिलते हैं। बाय।
Bye ma'am.
आज हमने दस दस के बंडल बनाना और दो अंकों की संख्या लिखना सीखा। अगली वीडियो में हम दस को अलग-अलग तरीके से लिखना सीखेंगे।